नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now India की एक्सेप्शनल परफॉर्मेंस रही है इन द tokyo 2020 paralympics. एक ही दिन में आ गए पांच मेडल, जिनमें से दो तो गोल्ड हैं और एक गोल्ड यहां पर आया है आपके सामने JAVELIN THROW event में in the F sixty four category. बताऊंगा एफ सिक्सटी फोर क्या है, मगर यहाँ पे आप देख सकते हैं glorious images India Sumit Antil, इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। और मैं आपको ये बता दूं इनकी थ्रो कितनी थी। इनकी बेस्ट थ्रो थी यहाँ पर 68.85 मीटर्स। ये अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड है। और जब इनसे पूछा गया कि क्या ये आपका बेस्ट था, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं इससे भी बेहतर कर सकता हूँ, मैं 70 मीटर 75 मीटर के आसपास JAVELIN THROW कर सकता हूँ। ये अभी भी इनमें कॉन्फिडेंस है, तो in the future I am sure ये इंडिया के लिए और भी मेडल लेके आएंगे। बाय the way मैं आपको ये बता दूं कि JAVELIN THROW के इस इवेंट में गोल्ड तो आया इंडिया के पास, सिल्वर आया है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के पास, और फिर यहाँ पर ब्रॉन्ज जीता है श्रीलंका ने। और चौथी यहाँ पर रैंक आई है एक और इंडियन एथलीट की। अगर इनकी थ्रो थोड़ी सी और बेहतर होती तो यहाँ पर गोल्ड और ब्रॉन्ज दोनों जाता भारत को, बट स्टिल मैं कहूँगा इन्होंने भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। ना यहाँ पर मैं मेंशन करना चाहूँगा कि sumit antil जो हरियाणा के हैं, इनकी जो बेस्ट थ्रो है ना, आप अगर इसको कंपेयर करोगे समर ओलंपिक्स 2020 के JAVELIN THROW event से, जहां पर नीरज चोपड़ा जीत के आए थे गोल्ड मेडल, वहां पर जो बाकी एथलीट्स थे, कई जर्मन एथलीट, कई स्वीडिश एथलीट्स, उनकी थ्रो से कंपेयर करोगे ना तो इन्होंने उनसे भी बेहतर थ्रो करी है। यहाँ पर आप देखोगे समर ओलंपिक्स 2020 के जो एथलीट्स हैं उनकी थ्रो है, कई एथलीट्स ने यहाँ पर, जर्मन एथलीट्स ने यहाँ पर 68.30 थ्रो किया था। ये हैं फुल बॉडीड एबल्ड एथलीट्स और sumit antil ने यहाँ पर इनसे भी बेहतर परफॉर्म किया है, तो it is truly exceptional. और बाय the way मैं आपको ये बता दूं कि अभी इनकी एज है 23। 2015 में जब ये करीब 17 साल के थे तब इनका हुआ था एक मोटर बाइक एक्सीडेंट। उस एक्सीडेंट में इनकी जो लेफ्ट लेग है ये चली गई। अब आप सोच कर देखिए, एक 17 साल का टीनेजर जिसके साथ इतना ज़रा बड़ा एक्सीडेंट हो गया हो, उसने कैसे खुद को मोटिवेट किया होगा, खुद को ट्रेन किया होगा, नया रास्ता अपने लिए चुना होगा, और आज के समय वो कर रहा है पूरे देश का नाम रोशन। It is truly a remarkable story, very motivating indeed. Now आप ओवरऑल इंडिया की मेडल टैली अगर देखो, अभी आपको दिखाऊंगा इंडिया की रैंक क्या है, मगर आज का जो दिन है 30 अगस्त, what a remarkable day. एक ही दिन में आ गए पांच मेडल, इनमें से दो तो गोल्ड हैं, sumit antil का गोल्ड मेडल, उसके अलावा राजस्थान की अवानी लेखरा ने भी यहाँ पर शूटिंग में जीता है gold medal. She is now the first Indian female to win a gold medal at Paralympics. इन्होंने भी यहाँ पे रची है history, kudos to her as well. और इनका गोल्ड मेडल आया है in the 10 metre air rifle category. और आज की जो परफॉर्मेंस है इसकी वजह से इंडिया की अब रैंक हो चुकी है 26।
ये बहुत ही अच्छी बात है। हालांकि मैं आपको ये बता दूं कि paralympics, समर paralympics में अभी के लिए चाइना है नंबर वन पे। चाइना के पास टोटल है 119 मेडल और इनमें से 54 तो है गोल्ड मेडल। यूएसए बहुत ज़्यादा पीछे रह चुका है, रशियन एथलीट से भी पीछे है, ग्रेट ब्रिटेन से भी यहाँ पर पीछे है यूएसए। यूएसए के टोटल मेडल है यहाँ पर 49। और अभी देखो ये जो पूरा इवेंट है ये चलेगा 5 सितंबर तक, तो अभी हमारे पास काफ़ी दिन है, बहुत से इवेंट्स होंगे। हो सकता है कि इंडिया यहाँ पर टॉप 20 में भी यहाँ पर फिनिश करे। I hope ऐसा ही होगा। अगर ऐसा होता है तो हम इन कंट्रीज़ के साथ खड़े होंगे, जर्मनी, इजराइल, जापान, फ्रांस। अगर ऐसा होता है तो ये परफॉर्मेंस हमारी टोक्यो समर ओलंपिक्स से भी बेहतर होगी। टोक्यो समर ओलंपिक्स जो अभी रिसेंटली हुए हैं वहाँ पर हमारी रैंक थी 48। और अगर हम बात करें साउथ एशियन कंट्रीज़ की तो इंडिया और श्रीलंका ही यहाँ पे आपको दिखेंगे डोमिनेट करते हुए। श्रीलंका का यहाँ पे दो मेडल आ चुके हैं, एक गोल्ड मेडल इन्होंने भी जीता है, एक सिल्वर इनके पास है। बांग्लादेश यहाँ पे आपको मिलेगा नहीं, पाकिस्तान की भी यहाँ पर कोई एंट्री अभी हुई नहीं है। तो इंडिया और श्रीलंका के ऊपर ये यहाँ पर मेडल जीतना, मैं तो यही चाहूँगा कि साउथ एशिया से ओवरऑल ज़्यादा मेडल देखने को मिले। ना यहाँ पर आप पूछ सकते हैं कि tokyo paralympics में जब भी यहाँ पे आर्टिकल हम देखते हैं sumit antil के, तो यहाँ पर लिखा होता है एफ सिक्सटी फोर कैटेगरी। तो javelin throw में भी कैटेगरीज होती है यहाँ पर, तो इसका आंसर है हाँ। ये मैं आपको समझाता हूँ प्रॉपरली paralympics की ऑफिशियल वेबसाइट से। ना बहुत ही सरल भाषा में मैं आपको समझाऊंगा क्लासिफिकेशन के बारे में। paralympics में पार्टिसिपेट करते हैं दिव्यांग। नाउ एक आदमी दिव्यांग विभिन्न तरीके से हो सकता है। हो सकता है कि उसकी लेफ्ट लेग ना हो, हो सकता है कि उसकी जो लेफ्ट आर्म है कोई बाजू उसकी ना हो, हो सकता है कि बाजू है मगर वो डिसेबल्ड है, बहुत ज़्यादा वो प्रॉपरली मूव कर पाती नहीं है। तो वेरियस क्लासिफिकेशंस हैं, उसके हिसाब से उन्होंने यहाँ पे बांट रखी होते हैं एथलीट। तो अगर हम बात करें एथलेटिक्स की, एथलेटिक्स में ही आपको पता होगा जैवलिन का स्पोर्ट आता है, एथलेटिक्स में रनिंग भी आती है, ट्रैक एंड फील्ड के बहुत सारे और इवेंट भी आते हैं। तो वहाँ पर जो विजुअली इंपेयर्ड एथलीट्स होते हैं, जो देख नहीं सकते, वो आते हैं इस कैटेगरी में, T F eleven, T F twelve, T F thirteen. फिर जो व्हील चेयर वाले एथलीट्स हैं उनकी कैटेगराइजेशन यहाँ पे अलग रखी है। और फिर यहाँ पे आप देखोगे जो टी सिक्सटी फोर है, ये कैटेगराइजेशन है उन एथलीट्स के लिए जिनकी लेग एम्पुटेशन हो चुकी है, जो कम्पीट करते हैं प्रोस्थेटिक्स के साथ। sumit antil को आप अगर देखो तो वो लेफ्ट लेग की जगह वहां पर यूज करते हैं प्रोस्थेटिक को। तो यहाँ पर जो टी लिखा है ना, टी होता है फॉर ट्रैक, ट्रैक में आता है मैराथन, जंपिंग इवेंट वगैरह। एफ स्टैंड करता है फॉर फील्ड। तो जो ये यहाँ पर ट्रैक एंड फील्ड के जो इवेंट है, ट्रैक एंड फील्ड 64, यहाँ पर जीता है sumit antil ने गोल्ड मेडल। नाउ यहाँ पर समर paralympics के बारे में ओवरऑल भी मैं आपको बता देता हूँ, एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नाउ समर paralympics 2020 ये हो रहे हैं tokyo में। नाउ ये जो paralympics है ये ऑर्गेनाइज करवाता कौन है? ये करवाती है इंटरनेशनल पैरालंपिक कमेटी। नाउ यहाँ पर ये जान लो, इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे जर्मनी में, ठीक है, जर्मनी के बॉन शहर में आपको मिलेंगे इसके हेडक्वार्टर्स। वेयर एज जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है, जो यहाँ पर जो फिजिकली एबल्ड एथलीट्स हैं उनके ओलंपिक्स होस्ट करवाती है, उसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे इन स्विट्जरलैंड। नाउ अब होता क्या है, जिस देश में, जिस सिटी में ओलंपिक गेम्स होंगे, समर ओलंपिक गेम्स होंगे, साथ ही साथ इंटरनेशनल पैरालंपिक गेम्स भी वहीं पर ही किए जाएंगे। और अब सीक्वेंस ऐसा हो गया है कि पहले समर ओलंपिक्स होते हैं, उसके बाद होते हैं paralympic games. इसको आपको समझाता हूं और सिंपल लैंग्वेज में। जो अभी हमारे पांच मेडल आए हैं, ये आए हैं समर paralympic games में, जो भी चल रहे हैं tokyo में। इसके बाद आपको पता होगा समर ओलंपिक गेम्स जो हैं वो कहाँ पे होंगे, वो होंगे पेरिस फ्रांस में। तो ओलंपिक गेम्स के साथ ही 2024 में समर paralympic games भी होंगे। अब यहाँ पे आप पूछोगे अच्छा तो अभी ये बस paralympic games नहीं हो रहे, ये समर paralympic games हो रहे हैं, तो मतलब फिर विंटर paralympics भी होते होंगे। तो इसका आंसर है हाँ, जिस तरीके से विंटर ओलंपिक्स होते हैं विंटर paralympics भी होते हैं। Now winter Olympics अगले कहाँ पे होने वाले हैं? अगले विंटर ओलंपिक्स होने वाले हैं चाइना में, चाइना की कैपिटल बीजिंग में। इसको लेकर कंट्रोवर्सी भी है, कई देश बात कर रहे हैं कि शायद इसको ये बॉयकॉट कर दें क्योंकि चाइना ने कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जानकारी दुनिया से छुपाई है। तो ये कंट्रोवर्सी को अगर हम छोड़ दें तो 2022 के जो विंटर ओलंपिक्स हैं ये यहाँ पे होंगे। तो विंटर ओलंपिक्स के कुछ ही दिन बाद यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगे विंटर paralympic games. और जो इस बार के गेम्स चल रहे हैं 2020 paralympic games, देखो हम लिखते हैं 2020 हैं क्योंकि इनको शेड्यूल किया गया था 2020 के लिए, बाद में because of pandemic अब ये हो रहे हैं 2021 में, ठीक है। तो जो 2020 का एडिशन है इन गेम्स का, इसका मोटो क्या है? मोटो है यूनाइटेड बाय इमोशन। और paralympic games का मैस्कॉट भी अलग होता है। जो ओलंपिक गेम्स अभी अभी हुई थी उसका मैस्कॉट था मिराई तोवा, ठीक है, यहाँ पे आप देख पाओगे ये है मिराई तोवा। और जो paralympic games हैं इसका मैस्कॉट जापान ने रखा है सुमाइती, यहाँ पे आप देख पाओगे ये है सुमाइती paralympic games का मैस्कॉट। और फाइनली मैं आप सबसे यहाँ पे एक सवाल पूछूंगा जिसका उत्तर मैं आपको दूंगा नहीं। जो जो लोग इसका सही आंसर करेंगे कमेंट सेक्शन में उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा, तो आपको उसके इंडिकेशन मिल जाएगी। क्वेश्चन आपके सामने ये है कि सबसे पहले paralympic games किस देश में हुए थे? First Paralympic games were held in which country? Comment section में करो आंसर, सही आंसर आप सब लोगों को कमेंट सेक्शन से ही मिल जाएगा। और अभी के लिए मैं आप सबको यही कहूँगा कि जो ये गोल्ड मेडल आया है इसको भी उतना ही चेरिश करिएगा जितना आप चेरिश करते हैं समर ओलंपिक्स 2020 का गोल्ड मेडल। और उम्मीद करते हैं कि अभी और भी बहुत सारे मेडल आएंगे और इंडिया की रैंक और भी ज़्यादा यहाँ पर इंप्रूव होगी। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी, यूपीएससी, बैंक एनी एग्जामिनेशन, सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, choose the exam of your choice. For example अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं for UPSC, click on UPSC CSE, get subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। जो प्लस कोर्स है यहाँ पे 24 मंथ्स का, ये आपको पड़ेगा for just three thousand rupees per month, मगर ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना। यूज करो यहाँ पे promo code P D ten and the prices will just fall. So use the code P D ten and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.